कि आपका कुकिंग कम निसमें आज मैंने आपके लिए एक मश्रूम की सब्जी बनाई है जो बहुत ही सिंपल है और जटपट बनके तयार हो जाती है जो खाने में बहुत ही तेस्टी है है तो नौर्मल इसको हम ने सादा अपने जो घर में मसालह होते हैं उनी से बनाया है एकश्प कुछ हम ने इसНе डाला नहीं है तो चलिए अब इसे बनाने की हम त्यारी शुरू करते हैं यह हमने ले लिया तो लॉंग अपने ये दो मीडियम साइज की प्याज अब ये देखे हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब इसके अंदर हम डालेंगे ये दो सारी में प्रेस्क्यूई और ये अब डालेंगे एक चमच इसके अंदर अधरक लचन का पेस्ट इसको भी हम थोड़ क्योंकि मेरे जो मच्रूम है जो पैटिट बजार में मिलता है 200 ग्राम का वो मैंने लिया है उसके लिए ये मसाला इनफ है तो अगर आपका ज्यादा है तो आप उसी हिसाब से मसाली की कॉंटिटी ज्यादक कर सकते हैं अपना सब्जी का पूरा नमस पॉना चमच के करीब अब हम इसके अंदर डालेंगे ये देगी लाल मेक्च एक चमच हम पूरे इसमें डालेंगे धनिये का पाउडर ये हमारी होगे इसके अंदर आदी पीसपून हमने इसमें डाल दिया हल्दी पाउडर और ये हमारी होगे इसके अंदर कोटी हुई लाल मेक्च अब हम सब को मिलाएंगे मसालों को यह हमारे बेसिक से मसाले हैं जो हमने इसमें डाले हैं अब हम इसको अच्छी तरह जब तक तेल हमारा ऊपर नहीं आ जाता तब तक हम इसको मसाले को भूनेंगे यह थोड़े से मेरे पास फ्रोजन मटर पड़ेते हैं वह भी मेसी के अंदर डाल दोंगी वैसे तो मटर मश्रूम बहुत बनता है थोड़ इसी मेरे मटर डाली जो देखने में बहुत अच्छी लगेगी अब यह मसाले को थोड़ो और पकाएंगे यह दे मसाला हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से ब पानी हमने थोड़ा गरम ही इसके अंदर इस्तेमाल किया है इतना पानी सही है अभी हमारी जो है मश्रूम वह कोखऊएगी तो पानी अपने आप इसका रिडूज हो जाएगा इसलिए अब हम इसको धक्ते पकाते हैं पांच मिंट के लिए यह देखें कि फॉस्ट क्लास हमारी मश्रूम की सबजी तयार हो गई है अब हम इस टाइम पे इसमें डालेंगे थोड़ा सा थोड़ा साम डालेंगे फ्लेवर के लिए इसमें गरम मसाला एक बार इसको चलाएंगे और गयास को हम कर देते हैं बंग और अब हम इसकी जड़ी बनी है इसमें नॉर्मल मसाले डालें कोई बाहर का इसका हमने इसके अंदर कोई मसाला ने डाला है फिर भी देखिए इसका कलर अटेक्चिर कितना फ़र्स लास आया है तो आप भी से बना के खाईए ये तो कि अब सर्दियों का मौसम आ गया है सब्यों में अगली वीडियो में